नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके जग्गू दादा और जैकी श्रॉफ आज सड़सठ साल के हो चुके हैं। मुंबई के तीन बत्ती चौल में जन्मे जैकी आज किसी पहचान के मोहताज नहीं है। गरीबी का वो आलम था कि एक दस बाय दस के कमरे में चार लोग गुजारा करते थे और कमाई का जरिया था मूंगफली बेचना और सड़कों पर पोस्टर चिपकाना। जैकी कभी थिएटर के बाहर मूंगफली बेचते थे, कभी फिल्मों के पोस्टर चिपकाते थे। एक दिन बस स्टैंड पर एक आदमी ने इन्हें देखा और कहा, मॉडलिंग करोगे? जैकी ने सवाल के बदले सवाल पूछा, पैसे दोगे क्या? इन दो सवालों में हुई बातचीत ने चौल के मामूली लड़के को बॉलीवुड स्टार बना दिया। फिल्मों में आने के बाद भी जैकी ने अपना ठिकाना नहीं बदला। सेट पर जाने के लिए भी वो चौल के बाथरूम में घंटों लाइन में खड़े रहते थे, जहां तीस लोगों के बीच सिर्फ तीन ही बाथरूम थे। बड़े-बड़े प्रोड्यूसर चौल तो कभी बाथरूम के बाहर खड़े उनका इंतजार करते थे। आज उनका ठिकाना तो बदल चुका है, लेकिन कहते हैं कि उन्हें सुकून की नींद चौल में ही आती है। जैकी को इंडस्ट्री का सबसे डाउन टू अर्थ एक्टर कहना गलत नहीं होगा। जहां जाते हैं हाथ में पौधा होता है, चाहे कोई नौमी अवार्ड फंक्शन हो या राम मंदिर का उद्घाटन। कभी पुराने दिनों को याद करने के लिए घंटों चौल के दस बाय दस के कमरे में रहने जाते हैं, तो कभी पुराने लोगों से मुलाकात करते हैं। चौल के जग्गू दादा लोगों की मदद के लिए हमेशा आगे रहते हैं। कोई मदद का मोहताज ना रहे, इसलिए उन्होंने भिखारियों को अपना पर्सनल नंबर दे रखा है। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।